नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। सरहद पार जब नफरत पहुंचती है तो देश विदेश में किस तरह से बदनाम होता है, एक तरफ यह घटना है और दूसरी तरफ अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति किस तरह से देश की राजनीति को, वहां चल रहे आंदोलन को प्रभावित करती है, यह है आज हमारी चर्चा का दूसरा मुद्दा। सबसे पहले हम चलेंगे ब्रिटेन की तरफ। ब्रिटेन में जिस तरह से जो सांप्रदायिक हिंसा सामने आ रही है, जो तनाव सामने आ रहा है, यूके के एक अहम शहर लेस्टर में जिस तरह से 17 सितंबर को सैकड़ों नौजवान उतरते हैं सड़क पर, मास्क पहने हुए, हुड लगाए हुए, और मुस्लिम इलाकों से जाते हैं, वहां प्रदर्शन करते हैं, जय श्री राम का नारा लगाते हैं, और इसके बाद यह पूरा इलाका जिस तरह से तनाव में घिरता है, सिर्फ लेस्टर ही नहीं, आसपास के बाकी शहरों में भी तनाव की घटनाएं आती हैं। क्या वजह है? और दूसरी खबर ईरान से। ईरान में हम सब जानते हैं कि अमेरिका की बुरी निगाह लगी हुई है, गड़ी हुई है, लेकिन इस समय जो ईरान में हो रहा है वह बता रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति जब एक देश को दबाती है तो वहां जो घरेलू राजनीति, घरेलू मुद्दे, अभिव्यक्ति की आज़ादी है, उसको किस तरह से देखा जा सकता है, यह बहुत अहम मुकाम है ईरान की राजनीति में। हमारे सामने जो तस्वीरें आ रही हैं, जो वीडियोस आ रहे हैं, वह बता रहे हैं कि ईरान की महिलाओं ने बगावत कर रखी है, हिजाब के खिलाफ उनका गुस्सा फूट पड़ा है। प्रबीर, जो घटनाक्रम इंग्लैंड से सामने आया है, उसके एक शहर लेस्टर में जिस तरह से हिंसा की वारदात दो समूहों के बीच, तो तस्वीरें देख के और जिस तरह से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में सब कुछ चल रहा था, तो अचानक मुझे लगा कि जैसे ये भारत में कुछ घटित हो रहा है, बाकायदा इसके बनिस्बत कि वहाँ यूके में घटित हो रहा है। ये जो हिंसा, नफरत एक Cricket Match पर सामने आया, तकरीबन 20 दिन हो गए हैं इस तनाव को चलते हुए, इसके पीछे की कहानी क्या लगती है आपको और क्यों इतना होने दिया?
देखिए, ये तो पुरानी जो वहाँ पर रिफ्यूजी पॉपुलेशन एक ज़माने में कह सकते थे, पर बेसिकली इमिग्रेंट पॉपुलेशन, इमिग्रेंट मतलब हमारे यहाँ से वर्किंग क्लास के भी एक सेक्शन जो यूके में हैं, वो चाहे हिंदुस्तान हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, भारतवर्ष, पा, पाकिस्तान, बांग्लादेश तीनों मुल्कों से वहाँ है। और ये भी है कि वहाँ पर पहले ये टारगेट हुआ करते थे वाइट रेसिज्म की। उस वक्त साउथ एशिया से कोई भी जाता था उसको पाकी नाम से घोषित किया जाता था, पाकी से।
कहा जाता था।
तो, तो एक वहाँ पर इमिग्रेंट कम्युनिटी के एक यूनिटी भी थी इसकी अंग्रेज़ रेसिस्ट अटैक्स के ख़िलाफ़। तो बहुत सारे साउथ एशियन संगठन बने थे जो इसका मुकाबला करता था। तो अब क्या हुआ कि वो चीज़ें काफ़ी कम हो गई संघर्ष की वजह से, अपने आप नहीं हुई। अब ये जो कमज़ोर हुई है वहाँ की रेसिस्ट अटैक्स, सामूहिक रूप से उसका जो सामना किया गया था, अब जो उनकी आइडेंटिटीज़ हैं वो फिर उभर के आ रही है, क्योंकि उसके पीछे भी बहुत सारे शक्तियाँ जो काम करती है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर मुसलमान होने के नाम से ही वो सब पाकिस्तान के साइड पे है। बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स और पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स के बीच में भी तनाव है।
और वहाँ हिंदुत्ववादी संगठनों का कामकाज, नेटवर्क भी बहुत बढ़ा है, जो इस घटना में भी सामने आया है।
बिल्कुल, और बिल्कुल ख़ास तौर से मोदी का वहाँ जाना और वहाँ की एक समर्थन, माइग्रेंट्स जो यहाँ से बाहर गए हैं उनकी एक हिंदुत्व के प्रति झुकाव, एक नेशनल आइडेंटिटी के रूप में उनको भी लगता है अच्छा है। तो ये एक उग्र जातीयतावाद कह सकते हैं, उग्र नेशनलिज्म की जो बीज है, ये तो सब कॉन्टिनेंट में हमारे यहाँ भी रहा है। मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नाम पे बोया है और हमारे यहाँ पर भारतवर्ष के नाम पे पुरानी हिंदू समृद्धि वगैरह वगैरह नाम पे हिंदुत्व वाले ताकतों ने उसको वहाँ पनपा है और कुछ हद तक वो वहाँ पर इस वक्त उसकी रिफ्लेक्शन दिखाई पड़ती है। पर मैं इसमें दो चीज़ और जोड़ना चाहूँगा। एक तो ये है कि हमें समझना चाहिए कि ये जो वहाँ पर जो वाइट रेसिज्म जिस जो अंग्रेज अंग्रेजी अंग्रेज में अंग्रेज़ों के अंदर है, गोरा नस्लवाद, जिसमें आप देख सकते हैं कि अभी भी ब्रेक्सिट लेकर उसका काफ़ी प्रभाव रहा है।
गोरा नस्लवाद,
तो ये ए, एक तो उस उसको भूलना नहीं चाहिए। तो इन कम्युनिटी के बीच में दरार पड़ना वो नस्लवाद को और भी मजबूत करेगा और जो इमिग्रेंट कम्युनिटी है उसको और मार्जिनलाइज करेगा। एक तो ये बात है और इसीलिए उनकी आइडेंटिटी ये कहाँ से आए हैं उसको ना करके वो इंग्लैंड में, ब्रितानिया में वो इमिग्रेंट कम्युनिटी है, उसको कैसे देखना चाहिए, एक तो ये समझ फिर वापस आनी है, क्योंकि कभी भी उन पर फिर अटैक गोरा नस्लवाद का हो सकता है और लगता है अभी भी चलता है, ये ऐसा नहीं कि ख़त्म हो गया।
खत्म हो गया।
तो ये जो इस तरह के चीज़ें वो दोनों साइड पे प्ले करते हैं। एक तो है उग्र
हिंदुत्व को बढ़ावा दे रहे हैं,
बढ़ावा देना, उग्र मुसलमान आइडेंटिटी को भी बढ़ावा दे बढ़ावा देना, ये भी है। और उसके साथ साथ उसको पनपने का जब उनके लिए खतरा पैदा होता है तो उसको दूसरी दिशा में करते हैं कि आपस में लड़ो भाई, हमारे खिलाफ नहीं, आपस में लड़ो।
इस पर ज़्यादा जानकारी के लिए हम बात करने की कोशिश करेंगे। London में जो एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, साउथ एशियन सॉलिडारिटी जो एक ग्रुप है उससे जुड़ी हुई अमृत विल्सन हैं, तो उनसे चलिए देखते हैं कि वह कैसे इस पूरे घटनाक्रम को देख रही हैं, क्योंकि उनका संगठन सबसे पहले इस पूरे मुद्दे पर लगातार चेतावनी दे रहा था कि तनाव लगातार बढ़ाया जा रहा है। तो देखते हैं अमृत कैसे देख रही हैं इसको। Welcome to NewsClick Amrit. I just want to know from you, we are a little worried about the way things are happening in Leicester and the nearby uh, cities also. आपने सबसे पहले वहां पर uh, जो जिस तरह से सांप्रदायिक तनाव फैला, कम्युनल वायलेंस uh, या टेंशन जो ग्रो अप किया, उस पर आपके समूह ने, तमाम लोगों ने सवाल उठाया था। You raise the flag. What is the condition right now when we are talking? अभी क्या स्थिति है?
Um, now, currently, Leicester is um, very tense. Um, there's been, um, as you have heard, um, some degree of violence between uh, different groups. Um, but, you know, people are calling for peace and for unity. Uh, what we have, uh, what is absolutely clear is that a lot of this was stirred up um, by people from outside um, coming into Leicester in coaches. And in fact, um, the Leicester MP, Claudia Webbe, noticed that on the ground, uh, the day after the, um, the incident with, uh, with the coaches coming in, um, there were uh, balaclava helmets, black helmets lying on the ground, uh, blue surgical gloves, which don't leave fingerprints, you know, and some weapons also, which had been brought in by these um, Hindutva supporters who had come from places like Wembley, from Birmingham, from outside Leicester. And um, we also had reports that they had come to give training in street fighting to the people who were in Leicester. Having said that, Leicester has always been a center for RSS activity uh, for many, many years. As you probably know,
Islamic fundamentalist activities और एच या
no, uh, basically RSS, RSS or its overseas wing, which is the HSS. I mean, uh, that was set up in Britain in 1966. And from the 80s and 90s, it gathered more and more strength.
Hindu Swayamsevak Sangh, HSS, या
Uh, Hindu Swayamsevak, yeah.
Um, so now, I mean, basically what it is, is that the RSS till now, they have been involved in fundraising massively. You know, some of the money uh, which was raised um, for the Gujarat uh, earthquake uh, has been shown um, on television to have been sent to people who are involved in the genocidal killings. And this uh, fundraising has gone right on till now. But also there is um, attacks on anyone who criticizes uh, either Modi or the Indian government or BJP. So, so there's all of that. Um, now this is a new phase we are seeing, where the RSS actually wants to provoke conflict and violence on the streets. And I think um, our analysis of it is that it's because the RSS um, wants to uh, use this in India to whip up more and more anti-Muslim hate and to say that Hindus are victims. Um, you probably heard that the Indian High Commission um, sent out a message which really only talked about Hindus being attacked, which is completely wrong, you know.
Ji.
Um, it is true that some Muslims were provoked, there's no doubt about that. But um, the violence started and was carried on essentially by people who had been um, instigated by the RSS.
One direct question, एक सीधा सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि ये सांप्रदायिक तनाव सितंबर के शुरू से चल रहा है, from the beginning of September when the match, uh, the controversy around the match happened, तब से लेकर अभी तक जब आप तमाम जो समूह हैं सवाल उठा रहे हैं, वहां का पुलिस प्रशासन रोकने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा था? और जो वीडियोस हैं, वीडियोस दिखा रहे हैं कि पुलिस वहां पे मौजूद है, उनके सामने ही ये तमाम जो ग्रुप है जो मास्क लगाए हुए है, हुड पहने हुए, ये मार्च कर रहे हैं और मुस्लिम इलाके में जा रहे हैं, जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं। Why the police finally allowed them?
Well, there's two things. Firstly, I think it's not correct to say that the violence started with the cricket match. The violence was going on sporadically before that. Because, you know, when the RSS is active, they're not going to just sit with their hands folded, you know. So that was going on for a pretty long time. Um, the other thing is about the police. I mean, you're probably aware that uh, thanks to the war on terror, there's a lot of Islamophobia in this country. So the anti-Muslim hate kind of is glossed over by the, the British state and by the police. So there is that aspect as well, which is important. Um, but I, I think it's really, really crucial that we understand that this wasn't primarily about the cricket match.
This has been going on on a lower level before the march. The march was a trigger. After that, there was a demo called by the, um, by the Hindutva forces against anti-Muslim hate, right? Which was very provocative. Um, and then after that, there has been this, um, this latest uh, violence, which, um, which really was completely engineered and planned by RSS forces, most of them from outside of Leicester.
जी, तो आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अभी शांति के लिए भी सड़कों पे आप लोग उतरेंगे और बहुत बहुत शुक्रिया, हम आपके साथ संपर्क में रहेंगे और उम्मीद है कि जो शांति की कोशिशें हो रही हैं वो रास्ता दिखाएंगी। न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रबीर, अब चलते हैं ईरान की तरफ। ईरान हम सब देखते रहे हैं कि लगातार अमेरिका के निशाने पर रहा है, जो साम्राज्यवादी मंसूबे हैं उसकी वजह से ईरान सुर्खियों में बना रहा है। लेकिन इस समय ईरान में जो बगावत है, जो विद्रोह दिखाई दे रहा है सड़कों पर, वहाँ पर लीड कर रही हैं ईरान की महिलाएं, जो लंबे समय से हिजाब के खिलाफ एक बहुत दूसरे ढंग की अपनी मांग रही है। उनका कहना है कि हमें इजाज़त मिलनी चाहिए सम्मान से, आज़ादी से जीने की। और इसमें जो पूरा का पूरा उनका गुस्सा सामने आया है, Mahsa Amini की जो हत्या होती है उसके बाद से, जो एक नौजवान महिला हैं जिन्होंने प्रोटेस्ट किया था, ये जो सारा प्रोटेस्ट है, जिस तरह से वीडियो आ रहे हैं, खबरें आ रही हैं, ये क्या अंदर, क्योंकि अंदर से जो सुधार की मांग है उस रूप में आप देखते हैं ईरान में?
देखिए, ये इस पे कोई दो राय नहीं है। ईरान एक ऐसी सोसाइटी थी जिसपे एक ज़माने में औरतों को काफ़ी छूट थी हर जगह, हर सोसाइटी के हर स्टेज पे पहुंचने की, और वो कभी दबा नहीं। आज भी अगर आप जाएं तो ईरान में औरत, वुमेन एजुकेशन में, चाहे डॉक्टर हो चाहे पढ़ाने वाले हो, वो सब जगह पे उनकी काफ़ी प्रभाव देख पाएंगे। ऐसा नहीं कि ईरान अफगानिस्तान नहीं है, पहले पब्लिक स्पेस पे महिलाएं हैं और काफ़ी अच्छी तरह से है।
मतलब पब्लिक स्पेस में महिलाएं हैं,
ऐसा नहीं कि बैकवर्ड हैं और कोने पे हैं और कुछ प्रतीक के रूप में है, ऐसा नहीं है। उनकी पूरी तरह से उनकी सोसाइटी में उनको आप देख सकते हैं और ऐसे पोजीशंस में हैं जो इस पे पावर भी, जिसके साथ साथ पावर भी चलता है। और यूनिवर्सिटीज़, ख़ास तौर से यूनिवर्सिटीज़, डॉक्टर्स, मेडिकल मेडिकल, इन सब चीज़ों में ईरान के महिलाएं हैं। पर साथ साथ ये भी है उनको जो क्या क्या कहते वेल, उनको हिजाब पहना है पहनना है, बाल नहीं दिखाई पड़ना चाहिए, इस तरह के चीज़ें उन पर थोपी जाती है।
हिजाब में।
और उसके साथ साथ यह भी है कि जिसको रिलीजियस पुलिस कहते हैं कि इसको देखने के लिए और इसको क्रिम निगाह रखते हैं और उसको क्रिमिनलाइज करना कि कुछ ऐसे देखे तो आपको तुरंत आपको चलान कट जाना जिसे कह कह सकते हैं, पर गिरफ्तार तक कर सकते हैं, ये भी अधिकार है।
हर जगह वो निगाह रखते हैं वो कि कहाँ पर है। हम्म।
पीनल पावर्स है इसके बाद कोर्ट की। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये बहुत ही ईरान के महिलाओं के लिए बहुत ही आ, क्या कहेंगे, काफ़ी गुस्सा गुस्सा पैदा करने वाली चीज़ है।
यातनादायक है। हम्म।
और ये असंतोष उनके अंदर काफ़ी रहा है कि ये चीज़ गलत है हमारे साथ जो हो रहा है, और उसको बहुत तरीके से उसका वो उसका विरोध करते हैं बहुत लंबे समय से।
लंबे समय से बोल रही हैं।
बहुत ऐसे नहीं कि बहुत प्रकट सिर्फ जो होता है वही आपकी बात करें, पर कितना दूर तक हिजाब रखेंगे, कितना बाल दिखाई पड़ेगा नहीं पड़ेगा, अगर चाय की दुकान में बैठे हैं तो कितना बाल ढकना है, इन हर चीज़ पे उनकी एक विद्रोह रहती है जो बहुत साफ नहीं है, बहुत प्रकट नहीं है, पर वो रहता है।
हम्म। हम्म।
पर इस बार जो हुआ है जिसके वजह से इतना गुस्सा लोगों में है या औरतें इतनी बाहर निकली है, ये है कि गिरफ्तार करना और उसके बाद तीन दिन हिफाजत उसमें जेल में रखना और उसकी मौत हो जाना। इस
हम्म, क्योंकि उसको जो जिस तरह से मारा भी गया, घसीट के लिए जो वीडियो सारे आए, बहुत बर्बर, मतलब उस लगातार वो विद्रोह भी कर रही हैं, चिल्ला भी रही हैं और उनको घसीट के ले जाया जा रहा है, बाद में हार्ट अटैक से मौत है,
उसका हाँ। हाँ, पर हार्ट अटैक से या अभी हेड इंजरी से हुआ है वो अभी भी देखने की जब होएगा तभी पता चलेगा, आएगा उसका रिपोर्ट क्या आएगा वो देखने की बात है।
इंजरीज।
पर इसमें कोई दो राय नहीं, इस घटना से इसकी मौत हुई है, क्योंकि तेईस साल की एक लड़की इस तरह से सडन डेथ नहीं हो सकता, तो इस घटना से जुड़ी हुई है।
जी।
और रिलीजियस पुलिस की जो भूमिका रही है ये सामने आया है इस वक्त, क्योंकि अमेरिका की जो दबाव ईरान की न्यूक्लियर डील लेके था, उस वजह से जो सरकार पहले थी वो कुछ हद तक उसको मॉडर्नाइजेशन की रुझान उसका था, पर वो हारा चुनाव इसीलिए कि अमेरिका फिर जिस तरह से अपना ट्रंप के दौरान जो एग्रीमेंट से ईरान की न्यूक्लियर एग्रीमेंट से निकल गया, तो उससे लगा कि जो लोग चाहते थे एक नॉर्मलाइज करें ईरान के रिश्ता सबके साथ, वो लोग लगा कि उनकी राजनीति परास्त हो गई। वो अमेरिका कभी भी इस चीज़ को मानेगा नहीं कि ईरान को दर्जा दिया जाए दुनिया के एक देश के तरफ से, वो हमेशा उसको चाहेगा ईरान के दबाए रखे। तो इसीलिए वहाँ पर और थोड़ा और भी कंजर्वेटिव फोर्सेस को मजबूत किया है और मजबूत हुई है, इसके वजह से आया।
कट्टर ताकतें और मजबूत हुई उसकी वजह से।
पर इसको भूलना नहीं चाहिए कि ये एक इस ईरान के जो सबसे जो इसमें एक बहुत बड़ा भूमिका इसकी मॉडर्नाइजेशन में ईरान के रहा है, वो प्रगत प्रगतिशील तबके ईरान में काफ़ी थे पहले और वो वामपंथी ताकतें थे। अभी भी ईरान में वामपंथी ताकतें हैं, पर उस पर ऊपर जो अटैक्स हुए हैं लगातार, तो ये सिर्फ महिलाओं पे नहीं, एक पूरी राजनीतिक जो अटैक्स रहे हैं लेफ्ट के ऊपर भी रहा है।
और शायद यही वजह है कि जो अभी भी जो प्रोटेस्ट की तस्वीरें हैं, इसमें महिलाएं तो हैं ही, लेकिन उनसे ज़्यादा बड़ी संख्या में पुरुष भी उनके समर्थन में उतरे हुए नज़र आ रहे हैं। और यहाँ तक कि जो वीडियोस दिखाई दे रहे हैं, जो स्क्रीन पर भी चल रहे हैं, उसमें आप देखिए कि महिलाएं खुद ही अपने बाल काट रही हैं। मतलब जो प्रोटेस्ट है वो अपने शरीर पर, अपने पूरे लुक पर उनका हक होना चाहिए, इसे लेके बहुत तगड़ा गुस्सा भी दिखाई दे रहा है। और मज़ेदार बात है कि समाज का एक हिस्सा जिसमें पुरुष तबका बहुत अच्छी खासी संख्या में है, ऐसा नहीं कह सकते कि सिर्फ ईरान की महिलाएं ही सड़कों पर हैं।
नहीं, इस पर कोई दो राय नहीं कि इस तरह के कंजर्वेटिव राजनीति के खिलाफ बहुत सारे ईरान की जनता शामिल है। पर सवाल है कि अमेरिका जब इस तरह से ईरान को कोने में करना चाहता है, इसराइल के साथ मिलके इसको दबा, ईरान को दबाना चाहता है, ईरान की जो अहमियत होनी चाहिए वेस्ट एशिया में काफ़ी बड़ा मुल्क है, तो उसकी वो अहमियत को डिनाई करना चाहता है, नज़रअंदाज करना चाहता है, उसके खिलाफ ऐसे शक्तियाँ वहाँ तक उभरती है जो कह, कह सकते हैं एक हिसाब से उग्र नेशनलिज्म, अल्ट्रा नेशनलिस्ट फोर्सेस को मदद करता है। ईरान में इस अल्ट्रा नेशनलिज्म और इस्लामिक आइडेंटिटी, ख़ासतौर से शिया आइडेंटिटी जुड़ा हुआ है, क्योंकि इसी से आपको याद होगा शाह का पतन इसीलिए हुआ था, उसमें वामपंथ भी थे पर यह भी थे, और कब्जा इन्होंने पावर को इन्होंने कब्जा किया था और वही आज भी वहाँ पर चलता आया है।
जी।
तो क्या इससे ईरान के समाज बदलेगा? मुझे नहीं लगता कि इस घटना से बदलेगा इस वक्त, क्योंकि जब तक वो अपना जो अंतर्राष्ट्रीय पोजीशन ईरान की होनी चाहिए, चाहिए वो उसको नहीं मिलता, तब तक ईरान की ये जो कंजर्वेटिव फोर्सेस है ईरान की नेशनलिज्म के नाम पे, वो अभी भी काफ़ी हद तक उसकी लेजिटिमेसी मिलेगी। इसलिए नहीं कि उनकी राजनीति के लिए, पर इसीलिए कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ईरान की राष्ट्रीयतावाद जो है, नेशनलिज्म जो है, वो अमेरिका के ख़िलाफ़ है।
खिलाफ है।
तो इसीलिए इसका फ़ायदा इनके भी जाएगा, इस इनका इनके पास जाता रहा है, क्योंकि जो शक्तियाँ प्रोग्रेसिव है एक तरफ से सामाजिक रूप से, उसमें एक सेक्शन अमेरिका के सामने हथियार टेकने की भी बात करता है।
जी, तो ये एक बहुत बड़ी विडंबना में ईरान फंसा हुआ दिखाई दे रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्योंकि मुकाबला होना और उसके लिए इस तरह के राष्ट्रवाद ही उसे अमेरिका से लड़ने भिड़ने का एक राह दिखाता है, तो वहाँ घरेलू जो राजनीति है, घरेलू राजनीति का प्रगतिशील रुख सामने आना मुश्किल है।
उसकी एक
और शायद यह महिलाओं के लिए और ख़ासतौर से ईरान की महिलाओं के लिए एक बहुत क्राइसिस का समय है जो गुस्सा दिखाई भी दे रहा है सड़कों पर।
देखिए क्या होता है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि हर चीज़ की एक वक्त है और इस वक्त शायद ये जो गुस्सा निकल के आ रहा है, इसीलिए ईरान के सामाजिक और राजनीतिक मानचित्र पे इस पे शायद इसका एक इम्पैक्ट पड़ेगा और हो सकता है जल्दी ही पड़े।
जी शुक्रिया। दोस्तों, चिंता इस बात की है कि चाहे वह नफरत का एजेंडा हो जो इंग्लैंड में इस समय दिखाई दे रहा है, या फिर महिलाओं को दबाने का पूरा का पूरा धार्मिक हथकंडा जिसके खिलाफ ईरान में बगावत हो रही है, यह अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति का उस तरह से हिस्सा नहीं बनता, उस तरह से निर्णायक मुद्दा नहीं बनता जिस तरह से युद्ध बनते हैं। और शायद आज बहुत ज़रूरी है कि अमन की जो ताकतें हैं, महिलाओं के सम्मान की जो ताकतें हैं, वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मुखर हों और सामने आएं। शुक्रिया।